हेलो दोस्तों, Babar sir के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। जैसा कि हम आपको पिछले क्लास में बताया था कि हम कल लिमिट स्टार्ट करने वाले हैं, तो आइए हम लोग देखते हैं लिमिट चैप्टर में क्या क्या पढ़ेंगे। तो उसका कुछ कंटेंट यहाँ पर लिखा गया है आपको लिमिट के बारे में। सबसे पहले उसमें लिखा हुआ है लिमिट ऑफ ए फंक्शन, तो और दूसरा लिखा हुआ है limit left hand limit and right hand limit. तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के बारे में देखते हैं। और तीसरा है आपका method for finding left hand limit and right hand limit. तो कैसे हम लोग लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट को मतलब कि फाइंड आउट करेंगे, तो उसमें हम लोग डिटेल में देखेंगे। और चौथा नंबर में एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट, कोई लिमिट कैसे एग्जिस्ट करता है उसके बारे में हम लोग देखते हैं कि क्या कैसे एग्जिस्टेंस करता है उसका, उसे फाइंड आउट किया जाता है। पांचवा आता है आपका फंडामेंटल थ्योरम ऑन लिमिट। इसमें बहुत सारे आपको फंडामेंटल थ्योरम्स आएंगे, उसमें हम जब आपको पढ़ाया जाएगा तो डिटेल में आपको दिखाएंगे उसमें क्या क्या आता है फंडामेंटल थ्योरम। और छठा नंबर है method for evolution of limit, और लिमिट का इवोल्यूशन कैसे कैसे किया जाता है उसमें हम लोग देखेंगे। और सातवां नंबर में है ट्रिगोमेट्रिक लिमिट्स, कुछ ट्रिगोमेट्रिक फंक्शन का भी लिमिट फाइंड आउट करने को मिलेगा हम लोगों को, तो उसमें हम लोग ट्रिगोमेट्रिक लिमिट्स में देखेंगे। आठवां नंबर में आपको आएगा लॉगरिथमिक फंक्शन का, लॉगरिथमिक फंक्शन का कैसे लिमिट कैलकुलेट करते हैं और उसका कैसे क्या किया जाता है वो सब हम लोग लॉगरिथमिक फंक्शन में देखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट और आगे देखते हैं क्या क्या आता है, और एक दो और बच जाता है उसमें। लिमिट्स के कुछ पार्ट्स और रह गए थे, जो एक्सपोनेंशियल लिमिट है। इसमें एक्सपोनेंशियल फंक्शन का हम लोग सारा एक्सपोनेंशियल फंक्शन का लिमिट कैलकुलेशन करेंगे। और उसके बाद आता है 10वां नंबर, जो है सबसे इम्पोर्टेंट लिमिट है, इसको पढ़ा जाता है लॉपिटल रूल्स, लॉपिटल लिमिट्स पढ़ा जाता है, लेकिन जनरली बच्चे पढ़ते हैं L hospital rule, जबकि वो गलत है, लॉपिटल इसे पढ़ा जाता है और ये सबसे इम्पोर्टेंट आता है। लॉपिटल रूल्स बहुत ही ईजी है और ये किस में एप्लीकेबल होता है, वो दो ही केस में एप्लीकेबल होता है, वो 0 बाई 0 में और इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी में, ये दो चीज़ में एप्लीकेबल होता है लॉपिटल रूल। उसके बाद हम लोग आइए डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले हम आपको लिखाए थे लिमिट ऑफ ए फंक्शन। तो लिमिट ऑफ ए फंक्शन देखते हैं कैसे क्या किया जाता है। जब कोई फंक्शन मान लीजिए सपोज मेरे पास एक फंक्शन दिया हुआ है एफ एक्स, और उसको हम लोग कैसे कैलकुलेट किया जाता है लिमिट को at x is equal to a पे, तो इसका लिमिट हो जाएगा आपका limit x tending to a f of x। इसे पढ़ा जाता है x tending to a, ये तीर का जो निशान दिया है वो x tending to a पढ़ा जाता है। इस तरह से हम किसी भी फंक्शन को दिया हुआ है at x equal to a पे लिमिट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये लिमिट का अप्रोच हो जाएगा कि x tending to a से limit x tending to a f of x, ये फंक्शन ऑफ लिमिट को ये करने का था। नेक्स्ट आपको बताना था कि left hand limit and right hand limit किसे कहते हैं। आइए देखते हैं हम लोग left hand limit and right hand limit. Left hand limit is generally at x is equal to a पर अगर चेक करते हैं तो f of a minus 0 होता है यहाँ पे। और दूसरी बात उसी को कह सकते हैं, ऐसे भी आप अप्रोच कर सकते हैं limit x tending to a minus f of x, और वो न्यूमेरिक वैल्यू अगर लिखना चाहते हैं तो limit h tending to 0 f of a minus h। और सिमिलरली इसी तरह से अगर हम लोग लिखना चाहेंगे राइट हैंड लिमिट को तो यहाँ से राइट हैंड लिमिट हो जाएगा f of a plus 0 और is equal to हो जाएगा limit x tending to a plus f of x and is equal to हो जाएगा limit h tending to 0 f of a plus h। H जहाँ पे h है एक पॉजिटिव नंबर, वेयर हम लोग मेंशन कर सकते हैं where h is greater than 0, एक पॉजिटिव नंबर है यहाँ पे h। आइए हम तीसरा पार्ट देखते हैं इसमें finding of limit, left hand limit and right hand limit. और उसके मतलब इसके तीन तरीका होता है, इसके तीन नियम होते हैं इसको left hand limit and right hand limit को कैलकुलेट करने के लिए। फर्स्ट नियम आता है कि in a function we write x plus h in place of x for right hand limit. Right hand limit के लिए आपको x के जगह पे x plus h replace करना पड़ेगा और लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए आपको x minus h replace करना पड़ेगा x के जगह पे। और वहाँ पे हम लोग देखते हैं उसका दूसरा नियम है कि then we replace x by a, उसको हम लोग फिर बाद में x को a से रिप्लेस कर देते हैं और लास्ट में क्या करते हैं कि हम लोग को फाइंड आउट करना होता है h tending to 0 और उसके बाद देखते हैं कि लिमिट का वैल्यू क्या होता है, वो कैलकुलेट करते हैं। एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट यहाँ पे लिखा हुआ है और कोई लिमिट एग्जिस्ट कब करेगा इसके लिए क्या क्या कंडीशन है वो देखते हैं। सबसे पहला कंडीशन है कि left hand limit and right hand limit दोनों एग्जिस्ट करना चाहिए। और दूसरा कंडीशन उसका है कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों का दोनों ही बराबर होना चाहिए। That is आप कह सकते हैं कि limit x tending to a minus f of x is equal to limit x tending to f of x a plus x tending to a plus f of x, ये दोनों का दोनों बराबर होता है। इस चीज़ को हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल लिया गया आपको, calculate the limit x tending to 4 greatest integer x। यहाँ पे ये बॉक्स लिखा बता रहा आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। तो हम लोग कैसे कैलकुलेट करते हैं वो चीज़ देखते हैं इसमें। तो आइए सबसे पहले लेफ्ट हैंड लिमिट लगाते हैं। इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट हो जाएगा x tending to x tending to 4 minus box of x, ये आ जाएगा आपका वैल्यू 3। अब राइट हैंड लिमिट में देखते हैं क्या आता है, limit x tending to 4 plus box of x, ये आ जाएगा आपका 4। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि left hand limit is equal to 3 है, right hand limit is equal to 4 है। यहाँ पे दोनों का दोनों ही बराबर नहीं है, इसका मतलब ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि limit x tending to 4 box of x does not exist. यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, तो इसका ये यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं कर रहा। तो देखते हैं हम लोग बॉक्स ऑफ एक्स का ग्राफ कैसा होता है वो हम लोग देखते हैं। यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ग्रेटेस्ट इंटीजर का फंक्शन मतलब कि ग्राफ क्या होता है। अभी हम लोग एक लिमिट का क्वेश्चन सॉल्व किए थे ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन से रिलेटेड, तो वही देखना चाहते हैं कि पहले उसका ग्राफ कैसा होता है। तो यहाँ पे ग्राफ के माध्यम से समझ सकते हैं। आप पहले लिखे थे ना limit x tending to 4 minus 4 minus greatest integer x, यहाँ पे 4 माइनस का मतलब ये हो रहा है 4 यहाँ पर आए और यहाँ पे जस्ट माइनस, तो ये वैल्यू आपको 3 दे रहा है। तो यहाँ से ग्राफ से आप देख रहे हैं कि ये वैल्यू आपको 3 दे रहा है, तो यानी ये 3 वैल्यू दे रहा है। उसके बाद राइट हैंड लिमिट देखते हैं तो x tending to 4 plus, तो बॉक्स ऑफ x, यहाँ पे देखिए 4 पे यहाँ पे आते हैं, ये 4 पे ड्रॉ किया ऐसे ऐसे, यहाँ पे 4 आए, 4 से जस्ट प्लस देखिए y का वैल्यू जो आता है आपका ये 4 आ रहा है, तो 4 यहाँ पे 4 प्लस पे 4 आ जाता है। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल नहीं है, दोनों इक्वल नहीं है। तो इस आधार पे हम लोग कह सकते हैं कि ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगा। So above limit does not exist, does not exist. हाँ हेलो दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को पिछले क्लास के लिए मतलब अगले क्लास के लिए कुछ होमवर्क दिया गया है। एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में कह रहा है कि limit if limit x tending to 0 x पे power -3 sine of 3x plus a x पे power -2 plus b exist and equal to 0, then find the value of a and b। मतलब आप लोगों को बताना ये लिमिट कर रहा है कि ये एग्जिस्ट कर रहा है और आपको बताना होगा कि इसका आंसर क्या होगा। और अगर आपसे बन जाता है तो आप कमेंट बॉक्स पे लिख के हमको बताएं, तो फिर हम इसका रिप्लाई देते हैं। और दोस्तों जब आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। इसी के साथ हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं।